How to delete Flipkart search history. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर जो है मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप फ्लिपकार्ट के सर्च हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं और फिर कैसे आप रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको सबसे पहले तो बता देता हूँ फ्लिपकार्ट पर जाके। तो दोस्तों आपका सर्च हिस्ट्री यहाँ पर आपको शो करेगा, ठीक है। तो सबसे पहली बात यहाँ पर आपको जो है रिमूव करने का ऑप्शन नहीं दिया गया है। तो दोस्तों आखिर यहाँ पर यदि रिमूव करना है तो कैसे रिमूव कर सकते हैं वो दोस्तों मैं आपको आज की इस वीडियो पर शो करके बताने वाला हूँ। तो यदि आपको भी जानना है तो दोस्तों उसके लिए आपको जो है वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देख लेना है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर जो है वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ दोस्तों bell icon को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आइए हम यहाँ पर जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और दोस्तों देखते हैं कैसे करके फ्लिपकार्ट के हम यहाँ पर सर्च हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों यदि आपको यहाँ पर जो है ऑप्शन नहीं दिया गया है ब्राउजिंग हिस्ट्री डिलीट करने का, ठीक है, तो कैसे आप उसको कर सकते हैं, तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर एक तरीका है, ठीक है। सबसे पहले तो दोस्तों हमें जाना है अपने सेटिंग पर और दोस्तों यहाँ पर एक ट्रिक करके देखते हैं। सेटिंग पर जाइए, उसके बाद अपना जो ऐप है उसमें जाके मैनेज ऐप को ओपन कीजिए, ठीक है। मैनेज ऐप या फिर ऐप मैनेजमेंट आपको ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर जो है सर्च करना है फ्लिपकार्ट। तो फ्लिपकार्ट सर्च करने के बाद दोस्तों हमें यहाँ पर क्लियर कैश कर देना होगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम सर्च करते हैं फ्लिपकार्ट को। उसके बाद दोस्तों इसका जो कैश है तो क्लियर डाटा पर क्लिक करने के बाद आपको क्लियर कैश करने का ऑप्शन मिल जाएगा, वरना स्टोरेज पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो क्लियर कैश कीजिए। उसके बाद दोस्तों आप जाइए अपने फ्लिपकार्ट पर और दोस्तों इस बार जाके हम देखते हैं कि सर्च हिस्ट्री डिलीट हुआ या नहीं हुआ है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अभी सर्च हिस्ट्री यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। तो अभी इसको जो है फाइनली डिलीट करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर इसका जो डेटा है उसको क्लियर अप कर देना होगा, ठीक है। कुछ इस प्रकार से आपको क्लियर ऑल डेटा कर देना है और ओके कर देना है, ठीक है। तो ये आपको करना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर दोबारा से जाइए अपने फ्लिपकार्ट पर, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना होगा, इस बार आपको लॉगिन करना होगा, क्योंकि दोस्तों आपका जो सर्च हिस्ट्री है वो रिमूव हो जाएगा और आपका जो अकाउंट है वो लॉग आउट हो जाएगा, ठीक है। क्लियर डेटा करने से यहाँ पर डेटा, डेटा वगैरह कुछ लॉस नहीं होगा। यदि आपके पास कार्ट है तो कार्ट में दोस्तों जो भी आपने ऐड किया हुआ है वो सब आपको मिल जाएगा, सिर्फ आपका सर्च हिस्ट्री डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो कंटिन्यू कर दीजिए और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप नंबर वगैरह ऐड करके जो है फ्लिपकार्ट को लॉगिन कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप खुद जाके देख सकते हैं आपका जो फ्लिपकार्ट का यहाँ पर सर्च हिस्ट्री है वो डिलीट हो चुका होगा। ठीक है, तो यदि दोस्तों आपको फ्लिपकार्ट का जो सर्च हिस्ट्री है उसको डिलीट करना ही है तो उसके लिए दोस्तों आपको अपना जो फ्लिपकार्ट का यहाँ पर क्लियर डेटा है उसको कर देना है। उसके बाद दोस्तों दोबारा से लॉगिन करना होगा, सिर्फ यही आपको करना है। उसके बाद सर्च हिस्ट्री डिलीट हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक दोस्तों लास्ट तरीका है आपको सर्च हिस्ट्री डिलीट करने का। तो उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.